हाँ जी, ओम ओम स्वामी जी।
जी नमस्कार ओम जी, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं दिल्ली से बोल रहा हूँ जी।
जी भाई साहब बोलिए।
ऐसा है सर, रात को जब मैं सोता हूँ ना तब पूरे शरीर में खुजली शुरू होती है, खाली रात के टाइम ही होती है, दिन में दिन में बिल्कुल नहीं होती, सिर्फ रात को सोते समय खुजली सोने नहीं देती।
अच्छा जी, इसके लिए आपको ये दो तीन चीजों का ख्याल रखना है। एक तो आ, आ, आप जो पेट आपका सुबह पेट साफ हो जाता है?
हाँ जी। हाँ, पूरी तरह तो नहीं होता, अस्सी परसेंट हो जाता है।
हाँ, सुबह पेट जी, तो आपको क्या करना है कि सुबह पेट साफ हो, इसके लिए रात्रि को आ, आपको आ, जैसे आ, हमारा Patanjali का जैसे दिव्य चूर्ण है, एक अद्भुत चूर्ण अभी हमने नया बनाया है, वो पेट में मरोड़ा भी नहीं करता और आराम से पेट साफ हो जाता है, शुद्धि चूर्ण।
हाँ जी। हाँ जी।
वो शुद्धि वास्तव में वो शरीर की नहीं, तन मन की सब शुद्धि कर देता है।
हाँ जी।
तो वो चूर्ण को ज्यादा मत ले लीजिएगा क्योंकि वो ज्यादा शुद्धि कर देगा। तो आधी चम्मच आप, आधी चम्मच आप रात को ले लीजिएगा, सुबह उससे आराम से पेट साफ हो जाएगा।
कितनी मात्रा में? अच्छा जी।
एक तो ये हाँ, गर्म पानी से, एक तो ये करना आपको।
गर्म पानी के साथ जी? अच्छा, हाँ जी।
और आप नियमित रूप से एलोवेरा और आंवला ये दोनों का जूस गर्म पानी मिला करके नियमित रूप से शुरू कर दीजिए।
हाँ हाँ।
शुद्धि चूर्ण कुछ, हाँ दोनों टाइम शुद्धि चूर्ण आपको कुछ समय लेने की आवश्यकता पड़ेगी, फिर आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि एलोवेरा और आंवले से अपने आप पेट भी ठीक रहने लगेगा।
दोनों टाइम?
दो तीसरी चीज जो विशेष आपको ध्यान रखना है, खट्टी चीजें और कोई भी अचार आदि सब बंद कर दीजिए, तली हुई चीजें बिल्कुल बंद कर दीजिए।
हाँ जी।
रात्रि को आप खाना कितने बजे खाते हैं?
हम्म। आठ साढ़े आठ के बीच।
हाँ, तो आप रात को या तो अन्न खाना बंद कर दीजिए,
अच्छा।
आप सब्जी ले लीजिए, दूध ले सकते हैं, और आप बहुत हल्का आहार ले लीजिए।
हम्म, हाँ जी। हाँ जी।
और आठ बजे उसे ठीक समय है भोजन के हिसाब से, आठ से लेट करने पर और परेशानी हो सकती है, तो वो आठ, हाँ बिल्कुल हल्का कुछ भी ले लीजिए।
हाँ जी। दूध या फल?
यदि आपको जी दूध ले लीजिए, फल ले सकते हैं।
दूध और फल। फल ले सकते हैं?
फल थोड़ा सा रात्रि को, क्योंकि आप दो तीन तरह के फल को खा सकते हैं, खट्टे फल रात को बिल्कुल मत खाइएगा। आप एप्पल खा सकते हैं, पपैया भी खा सकते हैं, पर तुरंत दूध नहीं पीना, आपको आधे घंटे बाद, पौने घंटे बाद पीना।
अच्छा। हाँ जी।
या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं, सब्जी खा लीजिए, उबली हुई सब्जियां।
अच्छा अच्छा जी।
सब्जी खाने के बाद में आधे घंटे के बाद आपको दूध पीने की आदत है तो दूध पी लीजिए। इतना आप कर लेंगे, आप देखेंगे आ, सिर्फ तीन चार दिन में ही आपकी खुजली खाजली सब खत्म हो जाएगी।
अच्छा।
और उसमें एक काम आपको और कर लेना चाहिए, नारियल का तेल जो है वो बाजार में या Patanjali का भी मिल जाता है, सौ एम एल नारियल के तेल में लगभग पाँच ग्राम जो जलाते हैं ना हम लोग, जो कपूर है उसको पीस करके उसमें मिला करके उसको हिला लीजिए।
हाँ जी। हम्म। हाँ जी।
फिर आप शरीर में हल्का हल्का सा आप अपने शरीर के ऊपर मालिश कर लेना, तो ये हाँ पूरे शरीर में कर लीजिएगा, आप निश्चित रूप से ठीक हो जाएंगे।
हाँ जी। पूरे शरीर में।
बस ये थोड़ा सा खाने का ध्यान और इतना उपाय कर लीजिएगा।
हाँ जी।
धन्यवाद भाई साहब।